अगर आप एक महिला हैं और आपके गांव में कोई ऐसा काम नहीं है जिसको कर कर आप पैसे कमा सकें, तो आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है। आप समूह बना के पैसे कमा सकती हैं और अपना कोई भी रोजगार कर सकती हैं। आपको रोजगार करने के लिए सरकार आपको पूरी मदद करेगी, यानी कि आपको नगद रकम दी जाएगी। उस पैसे से आप अपने घर में भैंस पाल सकती हैं, परचून दुकान खोल सकती हैं, या फिर कोई भी ऐसा काम, कढ़ाई, बुनाई, सिलाई, या फिर कोई भी ऐसा काम जैसे कि सेंटर खोलना, बच्चों को सिखाना, या फिर कोई भी ऐसा काम जो आपके समझ में आता हो, जो काम आपको आता हो, वो काम आप समूह के द्वारा कर सकती हैं और उस काम से धीरे-धीरे आप अपने आप को ग्रो कर सकती हैं और अच्छा पैसा कमा सकती हैं। तो चलिए अब जान लेते हैं कि अगर आप अपना समूह बनाना चाहती हैं तो समूह कैसे बनता है। यानी कि आज की जो वीडियो है उसकी टैगलाइन यही है कि समूह कैसे बनाएं। अगर आपको समूह की ए बी सी डी भी नहीं आती, आपको समूह के बारे में कुछ नहीं पता कि समूह कैसे बनता है, क्यों बनता है, क्या समूह का यूज होता है, तो इसके बारे में आज पूरी जानकारी दी जाएगी और आप समूह से कैसे और कितना पैसा कमा सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चाहूंगा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि अच्छी और सच्ची जानकारी ऐसे ही आपको मिलती रहे। तो चलिए जान लेते हैं कि एक समूह कैसे बनता है और आप एक समूह को कैसे बना सकते हैं। अगर आप कोई समूह बनाना चाहती हैं तो आपके पास सबसे पहले 10 लेडीज होनी चाहिए और आप उस गांव की निवासी होनी चाहिए जिस गांव की 10 लेडीज आपने इकट्ठा की हैं। यानी कि उसी गांव और हो सके तो उसी मोहल्ले की अगर आप 10 लेडीज इकट्ठा कर लोगे तो बहुत अच्छी बात है, आपका समूह जल्दी अप्रूव हो जाएगा। समूह बनाने के लिए आपको कम से कम 10 और ज़्यादा से ज़्यादा 20 लेडीज चाहिए होती हैं और उन लेडीज का आपको रजिस्ट्रेशन कराना होता है। तो चलिए इसको स्टेप बाय स्टेप समझ लेते हैं। सबसे पहले आपको अपने गांव में 10 या 20 लेडीज को इकट्ठा करना होगा, उनके डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे करने होंगे जैसे कि उनका आधार कार्ड और उनका एक एक फोटो। और उसके बाद आपको 10 या 20 लेडीज जो भी हैं सबको मिलके अपने समूह का एक अच्छा सा नाम सोचना होगा, जैसे कि मीना समूह सेंटर या फिर मछली पालन समूह सेंटर, कुछ भी आपका नाम हो सकता है जो भी आपके रोजगार को मैच करता हो, उस तरीके से आप अपना समूह का नाम रख सकती हैं। और उस नाम को लेके आप सीधा ब्लॉक जाएंगे।
ब्लॉक में आपको बीडीओ ऑफिस के आसपास ही कहीं बीसी अधिकारी का ऑफिस मिल जाएगा। वहां से आप ये सारे डॉक्यूमेंट्स उनको देंगे और उनसे कहेंगे हम एक समूह बनाना चाहते हैं, हमारा समूह बिल्कुल रेडी है। वो आपसे तीन बातें जरूर पूछेंगे। पहले तो आपसे ये पूछेंगे कि आपके समूह में कितनी महिलाएं हैं, तो आप उसका जवाब आसानी से दे सकते हैं, जितनी भी महिलाएं आपके साथ में हैं। कम से कम 10 महिलाएं होनी चाहिए और ज्यादा से ज्यादा 20। अब दूसरा सवाल उनका ये होगा कि आपके समूह में अध्यक्ष, कोषाध्यक्ष और सचिव कौन है। तो ये बातें आपको पहले ही और घर से ही डिसाइड करनी होंगी। अगर आपने महिलाएं इकट्ठी कर ली तो आपको उनमें कम से कम तीन ऐसी महिलाएं चाहिए जो पढ़ी लिखी हों, यानी कि जो महिलाएं पढ़ना लिखना जानती हों। ये इसलिए जरूरी है कि उसमें तीन महिलाओं को तीन पद दिए जाते हैं। पहला महिला होती है समूह की सचिव, दूसरी महिला होती है समूह की अध्यक्ष और तीसरी महिला होती है समूह की कोषाध्यक्ष। यानी कि एक महिला वो जब समूह का पूरा काम संभालती है, एक महिला वो जो बैंकिंग का पूरा काम संभालती है और एक महिला वो जो पैसे का लेन देन का पूरा काम संभालती है। ये तीनों महिलाओं का तीन काम होते हैं। तो आप जब भी अपने समूह को लेके ब्लॉक जाएं, उससे पहले आप घर पर ही या अपने मोहल्ले में ही ये डिसाइड कर लें कि आपके समूह में समूह अध्यक्ष, कोषाध्यक्ष और सचिव कौन होने वाला है और बाकी जो समूह की महिलाएं हैं वो समूह की सदस्य कहलाती हैं। अब आप ब्लॉक पहुंच गए, उनको डॉक्यूमेंट्स भी दे दिए और समूह की तीनों महिलाओं का नाम डिसाइड भी हो गया ताकि जो बीसी अधिकारी हैं वो उनको पद दे सकें, जो भी समूह की अध्यक्ष, कोषाध्यक्ष और सचिव होती हैं। अब आपने समूह का नाम डिसाइड कर लिया, समूह के पद डिसाइड हो गए, अब आपको काम क्या रह जाएगा। तो सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए, ये काम करने के बाद आपको लगातार तीन से चार मीटिंग करनी पड़ेंगी और उनका पूरा रिकॉर्ड लगातार आपको ब्लॉक में देना होगा। अब जैसे ही आपका समूह रजिस्टर हो जाता है, वहां से यानी कि ब्लॉक से आपको तीन रजिस्टर मिलते हैं। जो रजिस्टर आपको मिलेंगे वो हल्के पीले कलर में आएंगे और वो समूह के लिए ही रजिस्टर बने होते हैं। उनमें समूह की हाजिरी चढ़ती है, मतलब जो भी मीटिंग्स होती हैं उनकी सबकी हाजिरी चढ़ती है और जो पैसे का लेन देन होता है वो भी उसमें सारा रिकॉर्ड रखा जाता है। अब तीन से चार जब मीटिंग आपकी हो जाएंगी तो समूह में जो बीसी अधिकारी हैं उनसे आप कहिए, वो आपके समूह का खाता खुलवाएंगे। वो आपको एक लेटर देंगे और बैंक का नाम बताएंगे कि इस बैंक में आप अपना जाकर खाता खुलवा सकते हैं। तो आपका जो खाता होगा वो आपके नाम से ना खुलकर आपके समूह के नाम से खाता खोला जाएगा। अब सुन लीजिए आपको समूह से क्या-क्या फायदे होने वाले हैं। अब आपने ये सारे काम कर लिए और आपका समूह बनकर तैयार हो गया और तीन से चार मीटिंग्स भी हो गई, तो कभी-कभी होता है कि समूह में पंद्रह दिन के अंदर ही आपको कुछ बेनिफिट मिलना शुरू हो जाता है, लेकिन अगर मैक्सिमम एक महीने का टाइम हो गया है तो समूह के लिए आपको पंद्रह सौ रुपए समूह कोषाध्यक्ष और समूह अध्यक्ष के पास आएंगे, यानी कि वो समूह के खाते में ही पैसे आएंगे। उन पैसे का आप दड़ी, बिछोना या फिर चाय पानी का सामान या फिर कप ग्लास जो भी आप खरीदना चाहें वो उसका खरीद सकते हैं। वो पैसा आपको वापस नहीं करना होता। उस पैसे का जब भी किसी के यहाँ पर समूह की मीटिंग होती है तो उसको बिछाने के लिए जो कपड़े काम में आते हैं या फिर कोई भी पाल वगैरह, पल्ली वगैरह जो भी आप उसको बोलते हो, वो जो भी चीजें काम में आती हैं उनको आप खरीद सकते हैं और समूह में वो मीटिंग के लिए काम देने वाली चीजें होती हैं। उस पैसे से आप एक गुल्लक भी खरीद सकते हैं जिसमें आप अपना पैसा डाल सकें। अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको लगातार समूह में थोड़ा-थोड़ा पैसा जमा करना है, जैसे कि दस रुपए, बीस रुपए, पचास रुपए हफ्ते, जो भी आपकी कैपेबिलिटी हो उसके हिसाब से आप पैसे जमा कर सकते हैं। और जब आपका रिकॉर्ड एक से डेढ़ महीना और दो महीने तक लगातार चलेगा तो मैक्सिमम तीन महीने के बाद, आजकल पहले क्या होता था, पहले छह महीने के बाद समूह में पैसा आता था, लेकिन अब जैसे ही तीन महीने होते हैं उसके बाद अगर आपका समूह का रिकॉर्ड बहुत अच्छा जा रहा है तो वहां से आपको एक से डेढ़ लाख रुपए का सीधा लोन मिल जाता है। अगर आपके समूह में दस महिलाएं हैं तो आप उसको दस दस हजार रुपए बांटकर अपना काम चला सकते हैं। और अगर आपके समूह में बीस महिलाएं हैं तो आप उस पैसे को बढ़ाकर यानी कि दो से ढाई लाख रुपए भी ले सकते हैं और उस पैसे को दो लाख तीन लाख का लोन लेकर उसको आपस में बांट के कोई भी काम चला सकते हैं। अब समूह का मतलब क्या होता है तो आप ये भी सुन लीजिए। मान लीजिए आपके समूह में दस महिलाएं हैं और दस में आठ महिलाओं को ही पैसे का काम है, दो को नहीं है। एक महिला ऐसी भी है जिसको ज्यादा पैसे चाहिए लेकिन पैसे उसको मिल नहीं पा रहे। तो मान लीजिए अगर आपके समूह में कोई ऐसी महिला है जो अपने हिस्से का पैसा उसको देने के लिए राजी हो, तो आपका काम ये होगा कि आप वो वाला पैसे लेके अपना काम चला लें, लेकिन बाद में जो उसने पैसा लिया है उसके हिस्से के दस दस रुपए हफ्ते करके वो धीरे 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 आप जमा करते रहें और अगली बार जब आपको दोबारा पैसा मिले तो उस पैसे को उस महिला को आप दे सकते हैं, ताकि एक बार आपने उनका काम चलाया, एक बार वो आपका काम चला सकती हैं। तो ये समूह संगठन कहलाता है, यानी कि समूह का मतलब ही होता है एक दूसरे की मदद करना, इसलिए इसको सेल्फ हेल्प ग्रुप कहते हैं। अब जैसे ही आप एक किस्त कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद उस पैसे को आप बढ़ा के ले सकते हैं और इस तरीके से आप अच्छा अपना रोजगार जमा सकते हैं और बहुत सारे काम कर सकते हैं। अब देख लीजिए समूह में कितने सारे और काम बढ़ सकते हैं।
मान लीजिए 10 महिलाएं हैं तो 10 में 4 या 5 या फिर 1 या 2 महिलाएं भी ऐसी हैं जिसको कोई ना कोई हाथ का काम आता है, जैसे पंखे बनाना, कुछ ऐसा काम करना जैसे कि लकड़ी का काम करना, बुनाई का काम करना, या फिर कोई गुलदस्ते टाइप बनाना, जैसे कि आपने देखा होगा पीतल का, तांबे का, या फिर बहुत सारा लोहे का काम होता है जिसमें गुलदस्ते वगैरह बनते हैं, या फिर गांव में कोई भी ऐसा काम जो आप 8-10 महिलाएं मिलकर कर सकती हैं, पापड़ बनाना, बिस्किट बनाना, कोई ऐसा काम, पापे की फैक्ट्री लगाना, या फिर कोई भी ऐसा काम कर सकती हैं तो आप 10 महिलाएं मिलकर उस काम को कर सकती हैं। इसका सबसे बड़ा उदाहरण है लिज्जत पापड़। कोई कंपनी 100 रुपए में, सिर्फ 100 रुपए में शुरू हुई थी और आज करोड़ों का टर्नओवर कर रही है, और वो भी समूह से ही शुरू हुई थी। तो इसलिए अगर आप महिलाएं चाहें तो कुछ भी कर सकती हैं। आप अपने आप को कभी भी छोटा ना समझें। अब जो प्रोडक्ट आपने तैयार किया है उस प्रोडक्ट को आप ब्लॉक के माध्यम से मार्केट में उतार सकती हैं। पैकिंग के लिए आपको पैसे नहीं है तो पैकिंग के लिए भी सरकार से आपको पैसे मिल जाएंगे। ब्लॉक बीसी आपकी पूरी मदद करेंगे इस काम में और आपके प्रोडक्ट को मार्केट में उतारने का वो काम करेंगे। समय समय पर मुख्यमंत्री के द्वारा जो ग्रामीण महिलाएं होती हैं उनके द्वारा बनाए गए प्रोडक्ट का मेला लगाया जाता है, वहां पे प्रदर्शनी की जाती है ताकि आपके प्रोडक्ट मार्केट में पसंद आए और लोगों तक पहुंच पाएं, जिससे आपकी आमदनी ज्यादा बढ़ जाए। तो आशा करता हूं दोस्तों समूह से आपको काफी जानकारी मिल गई होगी कि किस तरीके से समूह बनाते हैं। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, आप आराम से अपना समूह बनाकर काम शुरू कर सकती हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा पैशन और थोड़ा सा इसमें धैर्य बनाना होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना।